सर्व आदिवासी समाज के बैनर तले पदाधिकारियों ने अपनी मांग को लेकर महामहिम राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा। सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए अनुसूचित जनजातियों की बहुलता वाले छत्तीसगढ़ राज्य में सामाजिक अन्याय और सभी प्रकार के शोषण से उनके संरक्षण करने में संवैधानिक उपचारों का अधिकार सुनिश्चित किए जाने की मांग को लेकर शनिवार को सर्व आदिवासी समाज के बैनर तले दुर्ग कलेक्ट्रेट पहुंचकर महामहिम राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा गया। गौरतलब है कि समाज के पदाधिकारियों ने बताया कि वर्तमान छत्तीसगढ़ राज्य का गठन ही इसलिए हुआ था कि इसके आने वाले विशाल भूभाग का अधिकांश हिस्सा जंगल, पहाड़ों एवं वनों से आच्छादित होकर उनकी जीविका का मुख्य आधार वनोपजों के संग्रहण एवं विनिमय आधारित रहा था। शेष भाग धान उत्पादन, धान का कटोरा होने से उनका वितरण भी अन्न के रूप में उन क्षेत्रों में भी समान रूप से कराया जा रहा था। वनवासियों को विकास की मूल धारा में शामिल किया जाए और विशेषकर अनुसूचित क्षेत्रों की बहुलता में भारतीय संविधान के पांचवी अनुसूचित प्रावधानित अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में कार्रवाई किए जाने में जनजाति सलाहकार परिषद सक्षमता पूर्वक ज़िम्मेदारी का निर्वहन कर सके। इस संबंध में न्यूज़ टीम को अपनी प्रतिक्रिया शामिल लोगों ने दी है।
भेदभाव का क्या है कि हमारा जैसे छत्तीसगढ़ जो है आदिवासी बहुलता है है ना? और यहाँ पे हमारी जनसंख्या जो है वो इकतीस परसेंट के आसपास थी और इस हिसाब से हमको जो है आरक्षण मिलना चाहिए था। विधानसभा में जो है विधेयक पास भी हुआ और वो राज्यपाल महोदय के पास में जो है साइन करने के लिए गया हुआ है, लेकिन वहाँ पे रुकी हुई है है ना? इससे पहले कोर्ट जो है दो हज़ार जो बारह में जो है अपास्त कर दिया था, जो 2012 तक तो हमको मिला ही नहीं, है ना? छत्तीसगढ़ बनने के बाद, उसके बाद में हमारे जो समाज ने लड़ाई लड़ी और जो आरक्षण जो मिल रहा था, है ना, उसको जो है कोर्ट जो है अपास्त कर दिया और अभी 20 परसेंट आरक्षण मिल रहा है। इससे हमारे समाज को बहुत नुकसान हो रहा है बच्चे लोगों को, है ना, जो नौकरियों में या शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी नुकसान हो रहा है। तो इस तरह से भेदभाव हो रहा है। तो समय समय पे हम क्या है कि इस मामले में बत्तीस परसेंट आरक्षण के मामले में जो है ज्ञापन प्रदर्शन पहले भी कर चुके हैं और भविष्य में जो क्या है कि हमारा समाज जो है बहुत शांत समाज है और ऐसा ना हो कि किसी दिन जो उद्वेलित हो जाए और और विपरीत परिस्थिति निर्मित हो जाए, इसके लिए जो है सरकार जिम्मेदार रहेगी।
पुरानी मांग है कि जो जनसंख्या के आधार पर आदिवासियों को आरक्षण की बात है, हमारे छत्तीसगढ़ विधानसभा ने उसको पारित किया है, लेकिन अभी तक छत्तीसगढ़ शासन ने लागू नहीं किया। ऐसी मांग को लेकर हम कलेक्टर के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी और महामहिम राज्यपाल को ज्ञापन देना इस तरह की मांग लगातार हम करते आ रहे हैं और समय समय पर हम ज्ञापन भी देते रहे हैं और आंदोलन भी करते हैं। अगर इस तरह हमारी मांगों को मांगी माने नहीं गई तो पूरे प्रदेश स्तर पर हम आंदोलन शुरू करने वाले हैं।
ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।